हुए हैं। यहाँ की जो महत्वपूर्ण खासियत है मैं इसको बता देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है बैगन की नर्सरी है, इसमें से मैंने अच्छे अच्छे जो स्ट्रॉन्ग पौधे हैं उसको काट के ले गया है और ग्राफ्टिंग किया है जो प्लांट आप लोगों ने वहाँ देखा, और ये कमज़ोर प्लांट्स को यहीं पे छोड़ दिया है। और ज़रूरत पड़ेगी तो इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो फिर इसका कोई इस्तेमाल नहीं है। और टमाटर की नर्सरी है, इसका भी ग्राफ्टिंग करेंगे। इधर मिर्ची की नर्सरी है, इसका भी करेंगे। और यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, ये देखिए जंगली बैगन, जंगली बैगन का नर्सरी आप लोग देखिए। ये देखिए बीज, ये जो प्लांट्स है ये छोटे-छोटे उग रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल छोटे-छोटे उग रहे हैं। तो ये बड़े हो जाएंगे इस तरह से, फिर इसको निकाल करके हम लोग पॉली बैग में ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये सारे देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये 27 दिनों में उगना शुरू होता है। आपको धैर्य रखना होगा, बीज डालने के बाद में 25 से 27 दिन तक वेट करना होगा, तभी आपका बीज उगेगा। नहीं तो फिर आप कहेंगे कि बीज नहीं उगा है बोल के खेत ट्रे को फेंक देंगे तो फिर काम नहीं चलने वाला। ये जो नर्सरी हम डालते हैं, जैसे कि यहाँ पे डली हुई है, देखिए यहाँ पर जंगली बैगन की नर्सरी डली हुई है। यहाँ पर मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखिए ये पूरी नर्सरी डली हुई है। तो इसमें आपको बीज, पांच बीज डालने हैं, ठीक है, पाँच पाँच बीज प्रति ट्रे में डालनी है, क्योंकि सारे बीज उगते नहीं हैं। पाँच में से दो उगेंगे, तीन उगेंगे, एक उगेंगे, हो सकता है एक भी ना उगे। तो आपको पाँच पाँच बीज डालने हैं और उसके बाद अगर सभी पांचों बीज उग जाते हैं तो उसको आप अलग-अलग करके पॉली बैग में ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन एक या दो बीज डालेंगे तो आपका जो है ट्रे है बहुत खाली जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने पाँच पाँच बीज डाले हैं, तब भी देखिए किसी किसी में तीन उगे हैं, किसी में दो उगे हैं, किसी में एक उगे हैं, और यहाँ देखिए किसी किसी में उगे भी नहीं हैं। तो ये कंडीशन होता है, बहुत मुश्किल से जंगली बैगन के बीज उगते हैं। तो इस पर हमको बहुत ज़्यादा धैर्य रखना होगा। तो अब बोरी डालनी ज़रूरी है। बोरी आप डाल के रखें करीबन 10-12 दिनों तक। आ, नहीं डालेंगे तो ये देखिए ये जो घास है ना बहुत ज़्यादा उग जाएंगे। तो 10-12 दिन तक आप इसको बोरी को ढक के रखिए ताकि जो घास उगे तो घास यहाँ से ग्रो ना कर सके। तो इस तरह से आप जूट की बोरी डाल के रख दें, नमी बनाए रखें। यहाँ देख सकते हैं ये जंगली बैगन का पौधा है, इसमें सारे बीज अभी रेडी हो रहे हैं। तो हमारे पास से जब भी आप कोई बीज ऑर्डर करेंगे तो आपको 100% फ्रेश और ताज़े बीज ही मिलेंगे, जिसका germination रेट सबसे ज़्यादा होगा। और पके हुए बीजों को ही हम सेलेक्ट करते हैं ताकि किसान भाइयों का आ, किसी प्रकार का कोई नुकसान ना हो, उनका समय का और उनके पैसे का बचत हो सके। तो जब भी आपको जंगली बैगन के बीजों की आवश्यकता हो तो हमें ज़रूर WhatsApp करिए, हमारा नंबर दिया हुआ है, उसमें call कर सकते हैं। आपको ज़रूरत के अनुसार आपके एड्रेस पर ये जंगली बैगन के बीज भेज दिए जाएंगे। बैगन में ग्राफ्टिंग करने की सभी जानकारी हमारे चैनल पर जा कर के आप लोग देख सकते हैं, वहाँ पे उपलब्ध है। और ये बीज आप चाहिए तो आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। और समय समय पर मैं और भी नई नई टेक्निक्स का प्रयोग करता रहूँगा। जो सफल प्रयोग होगा उसको मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा, ताकि सभी किसान भाइयों को समस्याओं से निजात मिल सके और उन, उनको उनके मेहनत का सही फल मिल सके, सही उनको बेनिफिट हो सके। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छी जानकारियों के साथ। वीडियो देखने के लिए सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।